अगर डालते ही आपका वीर्य झड़ जाता है, आपका वीर्य बिल्कुल पानी की तरह पतला हो चुका है तो आप इस औषधि का उपयोग कर लो, आपका वीर्य गोंद से भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। ठोकते ठोकते थक जाओगे, पसीना निकलेगा, लेकिन आपका वीर्य नहीं झड़ेगा। लगातार तीन से चार घंटे ठुकाई करने वाला जोश इस अद्भुत औषधि में है। पहले के राजा महाराजा इसी औषधि का उपयोग करके सौ सौ रानियों को संतुष्ट कर देते थे, लेकिन आज के मर्द तरह तरह के रसायन पदार्थों का उपयोग करके इतना ज़्यादा झंड हो चुके हैं कि अपनी बीवी को ही संतुष्ट नहीं कर पाते। तो चलिए जानें इस औषधि के बारे में। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत औषधि को। सबसे पहली चीज़ आपको लेनी है jayfal. jayfal आपको ले लेनी है 50 ग्राम की मात्रा में और 50 ग्राम की मात्रा में आपको ले लेनी है long. दोनों को अच्छी तरीके से कूट कर पीस कर बिल्कुल बारीक तरीके से इसका चूर्ण तैयार कर लें। जिन लोगों ने बचपन से ही मास्टरबेशन किया है, हिला हिला कर अपनी मर्दाना ताकत को गंवा दिया है, आज बीबी के पास जाते हैं तो लिंग खड़ा ही नहीं होता, तो इस औषधि का उपयोग करने से आपका लिंग आपकी चड्डी फाड़ने लगेगा, इतनी ज़्यादा ताकत है इस अद्भुत औषधि में। तो आपको इसे दोनों बराबर मात्रा में पीस करके मिक्स करके किसी कांच के जार में भर कर रख देना है और प्रतिदिन आपको एक ग्लास दूध लेना है, उसमें एक चम्मच की मात्रा में डाल देना है आधा चम्मच की मात्रा में jayfal का चूर्ण और आधा चम्मच की मात्रा में long का चूर्ण। दोनों को आधा आधा चम्मच की मात्रा में डालकर उस दूध को गर्म करना है। अच्छी तरीके से गर्म करके उस दूध में आपको गुड़ डालकर उसे पी लेना है। सिर्फ लगातार दस दिनों तक सुबह शाम इसका सेवन कर लो, आपके लिंग में जोश का ताकत का खजाना आ जाएगा। आपका सुबह उठोगे तो चड्डी फाड़ने लगेगा, इतनी ज़्यादा ताकत आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि सभी को लाभ मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।